So hey guys welcome back to this channel. तो फ्रेंड्स ओप्पो ने रिसेंटली चाइना के अंदर अपनी Oppo Reno 8 सीरीज़ के स्मार्टफोन्स को लॉन्च किया है और इस सीरीज़ में Oppo Reno 8, Oppo Reno 8 Pro smartphone के अलावा अब की बार Oppo Reno 8 Pro Plus smartphone को भी लॉन्च किया गया है और इंडियन मार्केट में भी Oppo Reno 8 सीरीज़ के स्मार्टफोन्स काफ़ी जल्द लॉन्च होने वाले हैं। एंड Oppo Reno 8 सीरीज़ का 8 Pro Plus smartphone literally काफ़ी प्रीमियम लुक्स और फ्लेक्सी फीचर्स के साथ आता है। एंड इस वीडियो में मैं आपको Reno 8 Pro Plus smartphone के इंडियन मार्केट में लॉन्चिंग प्राइस सभी पॉइंट्स के बारे में इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। सो वीडियो पसंद आई लाइक जरूर करना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो डेली ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए। तो सबसे पहले गाइस परफॉर्मेंस की बात करें तो Oppo Reno 8 Pro Plus smartphone MediaTek के flagship processor MediaTek Dimensity 8100 Max के साथ आता है। एंड यस, ये वाला processor OnePlus 10R smartphone में भी दिया गया था और Dimensity 8100 Max chipset 5 nm fabrication पर आता है, तो बैटरी एफिशिएंसी बढ़िया रहेगी। इसके अलावा Dimensity 8100 प्रोसेसर परफॉर्मेंस के मामले में भी टॉप नॉच रहता है, because MediaTek का कहना है कि Dimensity 8100 चिपसेट स्नैपड्रैगन 888 के इक्वल परफॉर्मेंस लेकर आता है, जो कि फ्रेंड्स रियल लाइफ में भी देखने को मिलता है। और साथ में Oppo Reno 8 Pro Plus smartphone eight G B one twenty eight G B के स्टैंडर्ड वेरिएंट और twelve G B two fifty six G B के हायर वेरिएंट के साथ देखने को मिलता है। और इस स्मार्टफोन में आपको latest L P D D R five RAM and U F S three point one वाली फ्लैगशिप स्टोरेज का सपोर्ट देखने को मिलेगा। और guys Oppo Reno 8 Pro Plus smartphone Android 12 के साथ आता है, जो कि कलर OS 12.1 पर बेस्ड है, तो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस यहाँ पर आपको काफी बढ़िया देखने को मिलेगा। और गाइस बढ़िया चीज ये है कि ओप्पो स्मार्टफोन के अंदर मेजर टू इयर्स के OS अपडेट भी देने वाला है। इसके अलावा डिस्प्ले डिपार्टमेंट की बात करें तो Oppo Reno 8 Pro Plus smartphone 6.7 inches की काफी बड़ी फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाली एक 10 बिट एमोलेड डिस्प्ले के साथ आता है और यहाँ पर फ्लैट डिस्प्ले दी गई है एंड बेजल्स और चिन भी काफी कम रहते हैं, तो यहाँ पर आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 92% से भी ऊपर देखने को मिलेगा। और इसमें 100% DCI P3 colour gamut HDR ten plus certification भी दिया गया है। और Oppo Reno 8 Pro Plus smartphone Oppo का पहला स्मार्टफोन रहता है जिसमें सेंटर पंचोल वाली डिस्प्ले देखने को मिलती है। और Reno 8 Pro Plus smartphone 120 hertz की higher screen refresh rate, 360 hertz की टच सैंपलिंग रेट के साथ आता है और यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया गया है। और इसके कैमरा डिपार्टमेंट की बात करें तो Oppo Reno 8 Pro Plus smartphone में ट्रिपल कैमरा का सेटअप दिया गया है, जो कि काफी प्रीमियम लेआउट के साथ आता है। और इसमें 50 मेगापिक्सल का OIS कैमरा दिया गया है, जो कि सोनी का flagship IMX seven double six sensor रहता है। इसके अलावा इसमें second 8 megapixel ultrawide and third 2 megapixel का मैक्रो सेंसर भी दिया गया है। एंड ऑफ कोर्स इस स्मार्टफोन से आप इंसेन फोटोग्राफी कर पाओगे। इवन इस स्मार्टफोन में 4K 60 FPS पर वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट भी दिया गया है। एंड साथ में गाइस इस स्मार्टफोन के फ्रंट साइड में सेंटर पंचोल कटआउट के साथ 32 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर आपको ओनली 1080p 60 FPS पर वीडियो रिकॉर्डिंग का ही सपोर्ट मिलेगा। लास्टली गाइस बैटरी डिपार्टमेंट के बारे में बात करें तो Oppo Reno 8 Pro Plus smartphone काफी लाइट वेट और स्लिम रहता है। इसकी वजह से स्मार्टफोन में 4500 mAh की डिसेंट बैटरी कैपेसिटी दी गई है। बट बढ़िया बात यह है कि ओप्पो ने स्मार्टफोन के साथ 80 वोट की सुपरवूक फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया है एंड ओप्पो का क्लेम है कि इससे ये वाला स्मार्टफोन 31 मिनट्स में फुल चार्ज हो सकता है। एंड अब आते हैं गाइस इस स्मार्टफोन के प्राइस पॉइंट की तरफ। तो Oppo Reno 8 Pro Plus smartphone China में 3999 युआन की स्टार्टिंग प्राइस के साथ देखने को मिला है और ये इंडियन करेंसी के अकॉर्डिंग ऑलमोस्ट 45,000 रुपीज होते हैं। और बताया जा रहा है कि इंडियन मार्केट में भी Oppo Reno 8 Pro Plus smartphone same price के साथ देखने को मिल सकता है। और फाइनली गाइस लॉन्चिंग के बारे में बात करें तो गाइस अभी तक ओप्पो ने reno 8 सीरीज के स्मार्टफोन्स की इंडियन लॉन्चिंग को लेकर कोई भी ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं दिया है। बट स्टिल बताया जा रहा है कि Oppo Reno 8 सीरीज के स्मार्टफोन्स इंडियन मार्केट में जुलाई मंथ के अंदर लॉन्च होने वाले हैं। सो दैट्स ऑल गाइस, ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी Oppo Reno 8 Pro Plus smartphone के रिगार्डिंग। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए सो that आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपके डिवाइस पे मिलते रहें।